अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा स्टडी के साथ साथ फिजीकली अक्टिविटी इस में भी एक्टिव रहें तो आज मैं कुछ ऐसे एक्सेसिस बताने वाली हूं जिसको करने के बाद आपका बच्चे हमेशा है फिट हैल्टी और उसमें एक्टिव ही रहेंगे आपको इतना करना है जैसे मैं करूँ सेम अपने बच्चों को करना साथ के साथ आपने भी करना है बच्चे B edo और सबसे चलाने हैं अपने दोनों भैंड को को आप साइड लेकर जाना है वास हमें अपने राइट लाइक के निको बेंड करके अपसाइड उठाना है और अपने हैंड्स को आप से डाउन लेकर आना है से लेफ साइड करना है इसको 15 के टू सेट्स करने है कि इसी तरह के सब मारी फर्स एक्सेसाइज यहां पर कम्प्लीट होती है अब हम अपनी नेक्स एक्सेसाइज स्टार्ट करते सबसे पहले हमें अपने लेफ लेक को फ्रेंट साइड अपसाइड उठाना अपने राइट हैंड सा लेफ लेक को टच करना है सेम लेफ को राइट कि इसको 15 के टू सेट्स करने हैं इसी तरह के से मारी एक्सराइज भी यहां पर कम्प्लीट होती है अब अपनी नेक्स एक्सराइज स्टाड़ करते हैं, इसको इसको 15 के टू सेट्स करने है इसे तरह कि हमारी एक्सराइज भी यहां पर कम्प्रीट होती है अब हम अपनी नेक्स एक्सराइज स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम अपने दोनों लक्स को ओपन करना है दोनों लक्स की निको बेंड करके डाउन साइड जाना है अपने हैंड्स को फ्लो पर टच करना है देन अपने दोनों हैंड्स को हमें अपसाइड उठाना है लेफ साइड देन इसमें राइट लक्स्ट करना है लेफ लक्स की निको बेंड करना है अगेन सेम डाउं सेम साइट करना है कि इसको फिफ्टीन के टू सेट करने हैं है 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 भी कह अ हुट अ इसी तरके से हमारी एक्सरसाइज भी यहां पर कम्प्लीट होती है अब हम अपनी नेक्स एक्सरसाइज स्राइज करते हैं सबसे पहले हमें अपने दोनों लेक्स को ओपन करके अपने दोनों हैंड्स को हमें डाउन साइज लेके जाना है फिर्स्ट इन इसमें दोनों लेक्स क के टू सेट्स करने हैं इसी तरके सा मारी एक्सरसाइज भी यहाँ पर कम्प्लीट होती है अब हम अपनी नेक्स एक्ससाइज स्टार्ट करते हैं हमें जंपिंग जैक्स करनें इसको भी 15 के 2 सेट्स करनें फर्स अपनी दोनों लैक्स को ओपन करना है जैन जॉइन करना है अपने हैंड़स को अप से टाउन लेकिया अना इसी तरीके से हमारी एक्सरसाइज भी यहां पर कप्लीट होती है अब हुआ अपनी नेक्स अक्सरसाइज स्टार्ट करते सेम हमें अपने दोनों लेक्स को ओपन करना है अपने दोनों हैंड को ओपन करके फर्स अपनी आपर बोड़ी को डाउन साइड ले जाके राइट हैंड से लेफ लेक्स को टच करना है इसमें हमें अपने दोनों लेक्स किनी को बेंड नहीं करना है स्ट्रेट करके रखना है सेम राइट साइड करना है अगिन लेफ अगिन राइट इसको 15 के टू सेट्स करने हैं इसी तर के समभारी एक्सेस भी आँ पर कम्प्रीट होती हैं अब हम अपनी नेक्स्यस साइज साट करते हैं सब से पहले हमें अपने दोनों लेक्स को जोईन करना है और फ independent right legiin को front side लेके जाना है दल्फ लध को backside में इस exercise में जब भी करना है इस exercise को हमें non stop करते रहना है इसमें हम आपने दोनों हेंड्स को भी उज़ करें दोनों हेंड्स को first right side लेके दाने then left इसको 15 के two sets करने है इसी तरी के समारी exercise भी हाँ पर complete होती है अब हम अपनी next exercise start करते सेम हमें अपने दोनों लेक्स को open करके अपने दोनों हेंड्स को front side लेके आने first हमें अपने left side punch करना है same right side इसको 15 के two sets करने है इसी तरी के समारी exercise भी हाँ पर complete होती है अब हम अपनी next exercise start करते सेम हमें अपने दोनों लेक्स को open करके अपने दोनों हेंड्स को हमें front side roll करना है first हमें अपने right को front side लेके जाना है then left front side हम 15 के two sets करने है same हमें back side करना है back side भी हमें 15 के two sets करने है इसी तरी के समारी exercise भी हाँ पर complete होती है अब हम आपनी next exercise start करते सबसे पहले हमें अपने दोनों हेंड्स को straight करके flow पर रखना है अपने दोनों लेक को straight करना है first हमें अपने right leg के नहीं को bend करके inside लाना है same left को use करना है इसको 15 के two sets करने हैं इसी तरी के से मारी exercise भी हाँ पर complete होती है अब हुआ अपनी next exercise स्टार्ट करते हैं सेम हमें अपने दोनों हेंड्स को straight करके flow पर रखना है then अपने दोनों लेक्स की नहीं को bend करके रखना है पॉस हमें अपने right leg को use करना है right leg को हमें upside उठाना है back side right 15 के two sets करने है इसी तरी के से मारी exercise भी यहां पर complete होती है कैस अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा हमेशा fit and healthy and हर activities में active हो तो आप मेरी इन exercises को अपने बच्चों को follow करवाना ना भूले अपने बच्चों को आपको regular करवाना है one day भी miss नहीं करना है और जो आज मैंने आपको exercise बताई अगर आपको कुछ doubt है कुछ clear नहीं हुआ है तो आप मुझे comments box में लिखकर send कर सकते हैं मैं आपके doubts को अपने आने वाले किसी भी वीडियो में जरू क्लिया करने की कोशिश करूंगी आज के लिए इतना ही अब मैं आपसे अपनी next वीडियो में आने की new exercises के साथ मिलूंगी अभी के लिए बाई बाई कर कर दो एको याले के लिए वीडियो कर दो कर दो दोफिए अपसे ऴीडियो के सकते हैं